संसत में देखें तो 12 प्रतिशत से कम महिला हैं, विधान सभाओं में 9 प्रतिशत से कम हैं, अगर हम संसत में देखें, अगर 10 संसत सदस्य हैं, तो उसमें से 9 पुरुष हैं, सरफ एक महिला है तो ऐसी स्थिती ग्लोबल लेवल पर अगर हम देखें, तो भारत की सिती इविन इंडियन सब पॉंटिनेंट पर भी बहुत डिस्करेजिंग दिखाई देती हैं, हम ग्लोबल मैप पे हम क्या दिखते हैं, कि हम अपनी महिलाओं को प्रतिनिदित्व नहीं देते, यहां पर ज जो है उसकी प्रेजिडन थी, तो सब से जादा मोमेन को जो मिलता है महिलाओं को वो नौडिक कंटरी मिलता है, वहां पर सब से ज़्यादा representation पार्लिमेंट में भी है opposition में भी है बगर यहां पर उसकी वज़़ज़ वहां एक दूसरी वज़़ज़ भी है कि वहां अबादी कम है तो पुरुज जो है वो business करते हैं महिला हैं जो है वो politics में ज्यादा है ऐसा कहते हैं बगर वहां एक concept भी है कि महिला को seriously लेते हैं दूसरे countries के अंदर भी situation इती बहतर नहीं है जब मैं IPU में गई हूँ तो मुश्किल से हमारी conferences में 8-9 percent महिला आती है पर जब मैंने छोड़ा तो 25 percent महिला आती थी delegation में क्योंकि मैंने mandatory कर दिया था कि हर delegation में महिला का होना जुरूरी है तो मजबूरी ने लाना पड़ता था महिलाओं को delegation में तो उनको exposure भी मिलता था international discussions का exposure भी मिलना चाहिए अभी तो बात खुशी के बात है कि दो बार हमारी speaker महिला बनी हमारी president महिला बनी तो यह तो एक अच्छी बात है कई बार कहा जाते है अगर percentage नहीं है तो यह tokenism है मैं इस अद तक तो नहीं जाओंगी कि tokenism है क्योंके जो महिला है आई है किसी की महरबानी से नहीं है यह महिला है अपनी महनत से उपर आई है तो tokenism जब होता है जब किसी को टुकडा बांट दिया जाए हमें कोई बांटा नहीं है हम अपनी महनत से आए हमारी speaker जो है वो कितनी साथ बार election लड़ी जीत के आई है पुछों कोहरा के आई है तो हमारे इसको tokenism तो मैं नहीं मानूंगी हाँ यह जोरू मानूंगी कि यह अच्छा नहीं लगता है